नमस्ते दोस्तों, welcome to study 16। मेरा नाम प्रशांत पाठक है और आज मैं आपके लिए एक और वीडियो लेके आया हूं जिसमें मध्य भारत का इतिहास हम पढ़ेंगे और इसके 50 क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा मैं आपके लिए। यह वीडियो आपको M P A D P O, इसके अलावा MPPSC की जो भी एग्ज़ाम है अभी और आने वाले एग्ज़ाम हैं उसमें काम आएगा। इसके साथ MP PATWARI और BPSC तथा CGPSC के लिए भी यह वीडियो महत्वपूर्ण है। तो हम शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ में। आपका पहला क्वेश्चन है, शिवाजी महाराज के धार्मिक गुरु थे। ऑप्शन दिया गया है तुकाराम, एकनाथ, रामदास और ज्ञानेश्वर। तो रामदास जो थे वो शिवाजी महाराज के धार्मिक गुरु थे। अगला क्वेश्चन है, किस सूफी संत को चिराग देहलवी कहा जाता था? ऑप्शन दिया गया है निजामुद्दीन औलिया, शेख नसरुद्दीन महमूद, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी या इनमें से कोई नहीं। तो जो शेख नसरुद्दीन महमूद थे इन्हीं को चिराग देहलवी कहा जाता था और आपको बताना है कि इनके गुरु का नाम क्या था। अगला क्वेश्चन है, जुझार सिंह बुंदेला ने किसके खिलाफ विद्रोह किया था? ऑप्शन दिया गया है अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। तो जुझार सिंह बुंदेला ने शाहजहां के विरुद्ध में विद्रोह किया था। अगला क्वेश्चन है, जोना खां किस राजा का असली नाम था? मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक, नसरुद्दीन महमूद तुगलक या इनमें से कोई नहीं। तो जो मोहम्मद बिन तुगलक है उसको जोना खां के नाम से जाना जाता था। अगला क्वेश्चन है, सोलंकी वंश की राजधानी कहाँ थी? ऑप्शन है वेरावल, अहिनवाल, भरूच, कर्णावती। तो इसका उत्तर रहेगा आपका अहिनवाड़, जो कि गुजरात में है। अगला क्वेश्चन है, पालखेड़ा का युद्ध किस वर्ष में हुआ था? ऑप्शन दिया गया है 1728, 1720, सत्ता-, 1721 या 1724। तो इसका उत्तर है आपका 1728। यह जो युद्ध है मराठों और हैदराबाद के निजाम के बीच में हुआ था, जिसमें मराठों की तरफ से बाजीराव ने लड़ा था और इस युद्ध में निजामों की हार हुई थी। अगला क्वेश्चन है, औरंगजेब के समय राजपूत विद्रोह कब हुआ? ऑप्शन दिए गए हैं सोलह सौ उनसठ, सोलह सौ उनहत्तर, सोलह सौ उन्यासी या सोलह सौ अंठानवे। तो इसका सही आंसर है आपका सोलह सौ उन्यासी। अगला क्वेश्चन है, मोहम्मद गोरी का अंतिम अभियान किसके खिलाफ था? ऑप्शन है खोखर, भट्टी, पठान या जाट। तो आखिरी जो, अ, युद्ध था उसका खोखरों के साथ में हुआ था और इसी के बाद वो घायल हो गया था, जिसके बाद उसकी मृत्यु हो गई थी। अगला क्वेश्चन है, फिरोज शाह तुगलक द्वारा अपने सहधर्मवादियों की सहानुभूति और सहयोग जीतने के लिए लिखा गया एक राजनीतिक पत्र निम्नलिखित में से कौन सा है? ऑप्शन दिया गया है तारीख फिरोज शाही, तुगलकनामा, फुतूत फिरोज शाही, तबकत फिरोज शाही। तो इसका आंसर रहेगा आपका फुतूत फिरोज शाही। अगला क्वेश्चन है, पेशवाओं के शिवराई नामक मराठा सिक्के को ढालने के लिए किस धातु का उपयोग किया गया था? ऑप्शन है आपके सोना, तांबा, चांदी या सोना तांबा की मिश्र धातु। तो इसका आंसर रहेगा आपका तांबा।
अगला क्वेश्चन है, महमूद गजनी ने कितनी बार भारत पर आक्रमण किया है? ऑप्शन है तेरह, पंद्रह, सत्रह या उन्नीस। तो आपको पता होगा कि उसने सत्रह बार भारत पे आक्रमण किया था। अगला क्वेश्चन है, तराइन का प्रथम युद्ध निम्नलिखित में से किस वर्ष लड़ा गया? 1191, 1219, 1300 या 1291। तो इसका उत्तर है आपका 1191, जो कि पृथ्वीराज सिंह चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच में लड़ा गया था। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली का कौन सा सुल्तान चंगेज खान का समकालीन था? ऑप्शन है इल्तुतमिश, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक या इब्राहिम लोदी। तो इल्तुतमिश के समय पर चंगेज खान ने आक्रमण किया था भारत के ऊपर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित शासकों में से कौन महान दार्शनिक माधवाचार्य का समकालीन था? यहाँ पे समकालीन पूछ रहे हैं। बलबन, कैकुबाद, अलाउद्दीन खिलजी या नसरुद्दीन महमूद। तो इसका उत्तर रहेगा आपका बलबन। अगला क्वेश्चन है, सिमुक किस राजवंश के संस्थापक थे? ऑप्शन दिए गए हैं कुषाण, कलचुरी, सातवाहन, चेदी। तो आपको पता होगा कि जो सातवाहन राजवंश था इसके संस्थापक सिमुक थे। अगला क्वेश्चन है, मोहम्मद बिन साम के निम्नलिखित में से किसे सोने का शहर कहा है? ऑप्शन हैं आपके मुल्तान, रावण, निपुल या आपका सहवान। तो इसका उत्तर रहेगा मुल्तान। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे भारत में इस्लामी साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक माना जाता है? ऑप्शन दिया गया है गजनी के महमूद, साहिबुद्दीन मोहम्मद, अलाउद्दीन हुसैन या गियास उल दीन। तो इसका उत्तर रहेगा आपका साहिबुद्दीन मोहम्मद, या इसको मोहम्मद गौरी के नाम से भी जाना जाता है। और आपसे यदि क्वेश्चन आए दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक, तो उसका आंसर होगा आपका इल्तुतमिश। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शासक को यमीन उद्दौला की उपाधि से सम्मानित किया गया था? अल्पतगीन, मोहम्मद बिन साम, मोहम्मद बिन कासिम, महमूद गजनी या सुबुक्तगीन। तो इसका आंसर रहेगा आपका महमूद गजनी जो था उसने यमीन उद्दौला की उपाधि धारण की थी। अगला क्वेश्चन है, तुगलक वंश की स्थापना किसने की थी? मोहम्मद बिन तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक या गयासुद्दीन तुगलक शाह। तो जो गयासुद्दीन तुगलक था इसने तुगलक वंश की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन है, सल्तनत काल में ग्राम प्रधान को किस नाम से जाना जाता था? ऑप्शन है आमिल, गालमिका, भुक्ति या मुकद्दम। तो ये जो मुकद्दम था ये आप देखोगे कि ग्राम के प्रधान के रूप में जाना जाता। हल्दी घाटी का प्रसिद्ध युद्ध किस वर्ष हुआ था? ऑप्शन है पंद्रह सौ छिहत्तर, पंद्रह सौ अस्सी, पंद्रह सौ चौरासी या पंद्रह सौ छियासी। तो पंद्रह सौ छिहत्तर में हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था, जो कि महाराणा प्रताप और अकबर की तरफ से उनके सेनापति मानसिंह थे, इन दोनों के बीच में हुआ था और इस युद्ध में मानसिंह विजयी रहा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने सिकंदरा में अकबर का मकबरा बनाया था? ऑप्शन दिया गया है आपको शाहजहां, जहांगीर, औरंगज़ेब या इनमें से कोई नहीं। तो जो जहांगीर था इसने सिकंदरा में अकबर का मकबरा बनाया था। अगला क्वेश्चन है, मुगल काल के संदर्भ में एलची या सफ़ीर शब्द खालिस्तान को परिभाषित करता है या संदर्भित करता है। ऑप्शन है राजदूत, विद्रोही, जासूस या गवर्नर। तो यह जो शब्द है वो राजदूत के लिए यूज किया जाता था। अगला क्वेश्चन है, अकबर की प्रशासनिक व्यवस्था निम्नलिखित में से किस शासक की प्रशासनिक व्यवस्था से प्रेरित थी? हर्ष, विक्रमादित्य, शेरशाह सूरी या इनमें से कोई नहीं। तो शेरशाह सूरी जो थी उसकी ही प्रशासनिक व्यवस्था पर आधारित थी, आधारित थी आपकी अकबर की प्रशासनिक व्यवस्था। अगला क्वेश्चन है, मुगल प्रशासन के दौरान एक प्रांत का मुखिया कौन था? वजीर, सूबेदार, फौजदार या मुकद्दम। तो जो प्रांत का मुखिया होता था उसको सूबेदार कहा जाता था। अगला क्वेश्चन है, हुमायूं नामा निम्नलिखित में से किस लेखक के द्वारा लिखा गया था? हुमायूं, खान अमीर, गुलबदन बेगम या अबू फजा। तो जो गुलबदन बेगम थी इनके द्वारा हुमायूं नामा लिखा गया था। अगला क्वेश्चन है, रामचरितमानस के लेखक तुलसीदास किस शासक के समकालीन थे? अकबर, हर्ष, चंद्रगुप्त मौर्य या नवाब वजीर अली शाह। तो अकबर के समकालीन थे तुलसीदास। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत का शासन कब समाप्त हुआ? चौदह सौ अंठानवे, पंद्रह सौ छब्बीस, पंद्रह सौ पैंसठ या सोलह सौ। तो आप देखोगे पंद्रह सौ छब्बीस में दिल्ली सल्तनत का शासन समाप्त होता है। पंद्रह सौ छब्बीस में बाबर आक्रमण करता है और पानीपत के प्रथम युद्ध में इब्राहिम लोदी को हराकर मुगल साम्राज्य की स्थापना करता है। अगला क्वेश्चन है, कारकोट वंश कहाँ का था? ऑप्शन दिया गया है आपको कश्मीर, गुजरात, दक्कन या मध्य प्रदेश। तो आप देखोगे कि जो कारकोट वंश है ये कश्मीर से संबंधित था। अगला क्वेश्चन है, किस किसने सिक्कों पर कलमा खुदवाना बंद कर दिया था? अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। तो आप देखोगे जो औरंगजेब था वो शरीयत कानून के हिसाब से अपना साम्राज्य चलाता था और उसने ही म्यूजिक पे बैन लगाया था और ये कलमा जो कलमा खुदवाना है ये भी बंद करवाया था सिक्कों पे। अगला क्वेश्चन है, जयचंद किस युद्ध में लड़ते हुए मारा गया था? तराइन के प्रथम युद्ध, तराइन के द्वितीय युद्ध या चंदावर के युद्ध में। तो जो चंदावर का युद्ध था 1194 में हुआ था, इसमें मोहम्मद गौरी ने इसकी मृत्यु का, इसको हरा दिया था और इसको मार दिया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित राजपूत वंशों में से कौन सा अग्निकुल से नहीं है? प्रतिहार, परमार, चौहान या कछवाहा। तो आप देखो जो कछवाहा है वो अग्निकुल से संबंधित नहीं है। अगला क्वेश्चन है, हेलेबेड और वेलूर, यहाँ पे मिसप्रिंट है, के मंदिर किस वंश के राजाओं ने बनाए थे? काकतीय, होयसाल, चालुक्य या विजयनगर। तो आप देखोगे जो होयसाल वंश के राजा थे इनके द्वारा बेलूर और हेलेबेड के जो मंदिर हैं उनका निर्माण किया गया था। अगला क्वेश्चन है आपका, किताब उल हिंद की रचना किसने की थी? ऑप्शन दिया गया है आपको बलबन, अलबरूनी, अमीर खुसरो, इब्न बतूता। तो अलबरूनी के द्वारा किताब उल हिंद की रचना की गई थी और इब्न बतूता ने रहला नामक बुक लिखी थी। साथ ही अमीर खुसरो ने हस्त बेहस्त नामक जो किताब है उसकी रचना की थी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मुस्लिम विद्वान महमूद गजनी के साथ भारत आया था? यह क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और पूछा जा सकता है। ऑप्शन दिया है अलबरूनी, अमीर खुसरो, अबू जायद, बल्खी या मोहम्मद अल इदरीसी। तो जो अलबरूनी है ये गजनी के साथ में भारत आया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस कवि ने महमूद के दरबार में अपना महाकाव्य शाहनामा पूरा किया है? ऑप्शन दिया गया है फारूकी, फिरदौसी, अंसूरी या असजादी। तो जो फिरदौसी थे इन्होंने शाहनामा की रचना की है। अगला क्वेश्चन है, फिरोज शाह तुगलक के बाद निम्नलिखित में से किस राजा को उत्तराधिकारी बनाया गया? अबू बक्र, नसीरुद्दीन, मोहम्मद खान, गयासुद्दीन तुगलक। तो इसका उत्तर रहेगा आपका मोहम्मद खान। अगला क्वेश्चन है, मे मेदपाट निम्नलिखित में से किस राज्य का प्रारंभिक नाम था? ऑप्शन है मालवा, मेवाड़, कश्मीर या इनमें से कोई नहीं। तो जो मेवाड़ था इसका प्रारंभिक नाम मेदपाट था और वर्तमान में आपका उदयपुर जो साम्राज्य है उसका। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय उपमहाद्वीप में मोहम्मद गोरी का पहला आक्रमण था? कश्मीर, पंजाब, मुल्तान, गुजरात। तो आप देखोगे कि इसने मुल्तान पे सबसे पहले आक्रमण किया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने अपने साम्राज्य में साम्राज्य को एकता में विभाजित किया था? कुतुबुद्दीन ऐबक, आराम शाह, इल्तुतमिश या बलबन। तो एकता में विभाजन की जो शुरुआत थी वो इल्तुतमिश ने की थी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे एक अभिनव चेहरा और दाग प्रणाली का आविष्कार माना जाता है? तो यहाँ पे जो अभिनव चेहरा लिखा है तो ये यहाँ पे मिसप्रिंट रहेगा। हुलिया और जो दाग प्रणाली है उसका आविष्कार किसने किया था? ऑप्शन दिया है आपको अलाउद्दीन खिलजी, जलालुद्दीन खिलजी, मुबारक शाह खुसरो। तो इसमें आप देखोगे कि जो अलाउद्दीन खिलजी था इसी को हुलिया और जो दाग प्रणाली है इसने शुरुआत की थी ताकि जो सैन सैनिक हैं वो करप्शन ना कर पाएँ। अगला क्वेश्चन है, मध्यकालीन भारत में केंद्र सरकार द्वारा शासित भूमि को किस शब्द का प्रयोग किया जाता था? मुक्ति, खलीसा, इनाम या बरीद। तो जो खालसा भूमि होती थी इसको सरकारी भूमि के नाम से जाना जाता था और इसका जो कर है वो सीधा केंद्र सरकार या आपका जो दिल्ली सल्तनत है उसको जाता था। अगला क्वेश्चन है, कुतुबुद्दीन ऐबक के शासनकाल के दौरान प्रयुक्त टर्फ शब्द का अर्थ है?
उच्च बड़प्पन, केंद्रीय प्रशासन विभाग, क्षेत्र का उपखंड, प्रांतीय सरकार। तो इसका अर्थ है आपका उपखंड क्षेत्र। अगला क्वेश्चन है, सल्तनत काल के दौरान प्रांतों को निम्नलिखित में से किसमें विभाजित किया गया था? एकता, सिख, परगना या गांव। तो यहाँ पे आप देखोगे प्रांतों को पूछा जा रहा है, तो इसका आंसर रहेगा आपका सिख। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मंदिर को पंपति के नाम से भी जाना जाता है? विट्ठल स्वामी मंदिर, विरूपाक्ष मंदिर, हजारा स्वामी मंदिर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका उत्तर रहेगा आपका विरूपाक्ष मंदिर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संत ने चिश्ती संप्रदाय की सबरी शाखा की स्थापना की? ऑप्शन है आपके मुखदुरन अलाउद्दीन अली, अब्दुल कुदुस गंगोही, मोहिबुल्ला इलाहाबादी या सलीम चिश्ती। तो आपके इसके ऑप्शन रहेंगे मखदुरन अल अलाउद्दीन अली। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे भीनार के नाम से जाना जाता था? दौलताबाद, अहमदनगर, पटना या मगध। तो इसका उत्तर रहेगा आपका अहमदनगर। अगला क्वेश्चन है, चांद बीबी निम्नलिखित में से किसकी पुत्री थी? हुसैन निजाम शाह प्रथम, बुरहान, बुरहान सेकंड या मुर्तजा वन। तो इसका उत्तर रहेगा आपका हुसैन निजाम शाह प्रथम। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन गोलकुंडा का पहला सुल्तान था जिसने सुल्तान की उपाधि धारण की और अपने नाम से सिक्के जारी किए? ऑप्शन दिया गया है कुली कुतुब उल मुल्क, जमशीद, मोहम्मद कुली या इब्राहिम कुतुब शाह। तो इसका उत्तर रहेगा आपका इब्राहिम कुतुब शाह। अगला क्वेश्चन है, मुगलों के अधीन एक प्रांत का मुख्य राजस्व अधिकारी कौन होता था? बख्शी, दीवान, सदर या इनमें से कोई नहीं। तो जो दीवान होता था वो राजस्व से संबंधित था और ये मुख्य अधिकारी होता था प्रांत का। तो ये पचास क्वेश्चन थे जो कि मध्यकालीन भारत से संबंधित थे और आशा करता हूँ कि यह क्वेश्चंस आपको आगे एग्जाम में आएंगे और ये वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगी। चैनल को लाइक करिए, इस वीडियो को शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching the video.